हाइड्रोजन परऑक्साइड के इस भाग दो में हम मुख्यतः तीन बातों पर चर्चा करेंगे। पहली है कि ये किस प्रकार कार्य करता है, वो क्या इसकी खूबियां हैं जो इसे पौधों में एक अच्छा बैक्टीरिया नाशक यानी जीवाणुनाशक और फंगस नाशक बनाता है। दूसरा है इसके प्रयोग की मात्रा, अगर हमें इसकी आवश्यकता पड़ी तो इसका प्रयोग किस प्रकार करेंगे। और तीसरा है कि इसके प्रयोग में हमें क्या-क्या सावधानी रखनी पड़ेगी। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। आइए अब हम चर्चा शुरू करते हैं कि ये किस प्रकार हमारी सहायता करता है। किसान साथियों, ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है इसका केमिकल फार्मूला है H2O2। इसमें पानी होता है और ऑक्सीजन होती है। जब ये विघटित होता है अर्थात क्रियाशील होता है तो इससे पानी अलग होता है और जो ये अतिरिक्त ऑक्सीजन का अणु होता है ये हमारे लिए बहुत काम की चीज होती है। ये क्या करता है, जितने भी जीवाणु हैं, बैक्टीरिया हैं, फंगस है, तो उनकी जो सेल होती है, जो कोशिका होती है, उसके बाहर में जो एक इलेक्ट्रॉन होता है उसको ये चुरा लेता है। और जब किसी की रक्षा करने का कोई चीज चुरा ले तो उसको नुकसान होना संभव है। ये मैं साधारण शब्दों में आपको बता रहा हूं। इससे जो जीवाणु हैं, जो हानिकारक जीवाणु हैं हमारे या हमारे फंगस हैं, वो धीरे-धीरे खत्म होने लगती है। ये इसका पहला काम है। और चूंकि हमें ऑक्सीजन की मात्रा मिली है तो पौधे की श्वसन क्रिया को ये ठीक करता है और पानी इसके साथ हमें मिला ही है। ये हुआ इसका साधारण शब्दों में कि ये किस प्रकार कार्य करता है।
अब मैं यहाँ पर।
आपको एक बात और बताना चाहूँगा, क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी आपको कोई घाव हुआ है, क्या डॉक्टर ने हमेशा हाइड्रोजन पेरोक्साइड लगाई है? नहीं, हमेशा नहीं लगाते, वो कुछ ही परिस्थितियों में लगाते हैं और यही परिस्थिति हमें अपने पौधों के लिए भी ध्यान रखनी है, क्योंकि अगर इसका प्रयोग हम करते हैं अपने जो साफ घाव है उसमें भी करते हैं तो ये आपके खून के साथ रिएक्टिव करता है।
और वहां पर जो अच्छी कोशिकाएं हैं उनको भी ये डैमेज कर सकता है और कर भी देता है। इसीलिए जब घाव में कुछ इतने जीवाणु हो जाए, कीड़े पड़ जाए उसमें, या उसमें इतनी गंदगी हो जिसे साफ करना जरूरी हो, तभी हमारे चिकित्सक इसका प्रयोग साफ करने में करते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अर्थात ये कोई ऐसा प्रमोटर या ग्रोथ प्रमोटर नहीं है कि जिसका प्रयोग आप बिना किसी बीमारी के पौधे में करने लगे। इस बात को गांठ बांध लीजिए। अब आइए बढ़ते हैं आगे, इसकी क्या मात्रा होती है। किसान साथियों, ये जो बाजार में मिलता है ये कई परसेंटेज में मिलता है, तीन परसेंट में, छः परसेंट में, छः पॉइंट पाँच परसेंट में और शायद तीस परसेंट में भी मिलता है। अब मैं यहाँ पर दो चीज़ें बताऊंगा। जो अधिकतर मेडिकल स्टोर पर मिलता है वो 6.5% वाला होता है और उसमें एक शब्द और लिखा रहता है 20 वॉल्यूम। ये 20 वॉल्यूम क्या है? आप ये मान लीजिए कि अगर हमारी एक छोटी बोतल हम यूज करेंगे, पानी में मिलाएंगे, तो उसका जितनी मात्रा उस बोतल की हम हाइड्रोजन पेरोक्साइड की मिलाएंगे उसका 20 गुना हमें ऑक्सीजन मिलेगी उसमें। ये साधारण शब्दों में मैं आपको समझा रहा हूं। अब हमें जो 6.5% का या 6% का मिल रहा है, कितनी मात्रा में करेंगे? डेढ़ एम एल से लेकर दो एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाएंगे। अर्थात अगर आपको 200 लीटर की आवश्यकता है तो 200 लीटर पानी में आप 300 से 400 एम एल 6.5% वाला H2O2 यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड मिलाएंगे और पौधों में ड्रेंचिंग करेंगे। ये कुछ कीटनाशक का भी कार्य करता है। अगर आपके पौधों में कुछ कीट का असर है तो आप इसको एक एम एल प्रति लीटर की दर से पानी में मिलाइए और उसका स्प्रे कर दीजिए। किसान साथियों, एक चीज का आपको बहुत जरूरी ध्यान रखना है, ये प्रिवेंटिव नहीं है, ये क्यूरेटिव है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको ये लग रहा है कि बीमारी आने वाली है और मैं दे दूं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। अगर आपके यहां कोई कीट नहीं है, आपको स्प्रे नहीं करना है। अगर कीट आ गए तभी आपको चलते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ।
अब हम
हमें इसमें क्या-क्या सावधानियां रखनी है। किसान साथियों, पहली सावधानी ये है कि जब आपके पौधे में बीमारी हो तभी इसको प्रयोग करना है। दूसरी चीज ये है कि इसको बार-बार प्रयोग नहीं करना है। तीसरी सावधानी ये रखनी है कि इसमें आपको इसे किसी भी हालत में गर्म नहीं करना है।
और चौथी और अंतिम सावधानी मैं आपको एक बार फिर बताता हूं, कोई भी दवाई का प्रयोग करें, अगर आपने वो पहली बार कर रहे हैं तो इसे मात्र कुछ पौधों पर करके देखें। कुछ पौधों पर करिए, चूंकि ऑक्सीजन होने की वजह से जल्दी रिजल्ट आएगा, आपको पाँच दिन में पता चलना शुरू हो जाएगा और आप इसके बाद अपना इसको प्रयोग कर सकते हैं। वैसे दो एम एल तक इसमें हमने प्रयोग किया है, दो एम एल तक इसमें कोई भी ऐसा नुकसान नहीं है और फ़ायदा ही होता है। किसान साथियों, ये जो मैंने आपको इन दो वीडियो में बताया है, इस पर मैंने एक लेख भी लिखा है। जो इस वीडियो का जो पूरा लेखन था वो अमित भाटी जी ने किया है। उसका हिंदी रूपांतरण जो मैंने बताया है वह मेरी वेबसाइट Amazing Kisan dot com पर उपलब्ध है। जैविक खेती सेक्शन में जाइए और वहां पर इसको देखिए और डाउनलोड कर लीजिए। एक बात मैं और बताऊंगा, मैंने खाद पर दो वीडियो बनाई है, 179 और 197 नंबर की। उसमें मैंने जिक्र किया था कि मैंने ये जो खाद के दो तरीके बताए थे, इनका टेस्ट कराया था। वो टेस्ट रिपोर्ट भी आपको जैविक खेती सेक्शन में ही आपको मिल जाएगी। तो कोई भी खाद बनाए तो ये देखें कि क्या जो आप बना रहे हैं और कर रहे हैं कि उसमें है क्या, आखिर हमें क्या मिल रहा है, कुछ पौधों को फायदा भी होगा या नहीं होगा। किसान साथियों, इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।